Everyone, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं Class 3 में बच्चों को इंग्लिश के ग्रामर में Adverb का चैप्टर कैसे समझाया जाता है, किस तरह की डिफरेंट Worksheet के साथ आप बच्चों की इस टॉपिक से रिलेटेड प्रैक्टिस करा सकते हैं। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके वीडियो अदर पेरेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। क्लास 2 में भी बच्चों को Adverb का चैप्टर पढ़ाया जाता है, लेकिन जब बच्चे Class 3 में आते हैं तो बच्चों को उसके कई सारे टाइप्स भी पढ़ाए जाते हैं। तो सबसे पहले बच्चों को जब आप Adverb का चैप्टर स्टार्ट करें तो बताएं कि Adverb हम किसे कहते हैं। जैसे an adverb is a word that describes और टेल्स मोर अबाउट अ वर्ब और adjective. तो Adverb हम किसे कहते हैं? उस तरह के वर्ड्स को जो हमें adjective और वर्ब के बारे में और जानकारी दे, उसे हम क्या कहते हैं? उस तरह के वर्ड्स को हम Adverb कहते हैं। जैसे देखिए for example she walks slowly. तो यहाँ पे देखिए वॉक्स क्या हो गया, वॉक्स हमारा क्या हो गया, वर्ब हो रहा है ना। तो she is walking how slowly, तो वो कैसे वॉक कर रही है, स्लोली वॉक कर रही है। तो यहाँ पे वर्ब को डिस्क्राइब कौन सा वर्ड कर रहा है, स्लोली। तो स्लोली हमारा Adverb हो गया। अब इसी तरह से देखिए नेक्स्ट है this flower is very beautiful. तो इस पूरे सेंटेंस में ना देखिए ब्यूटीफुल हमारा क्या है, adjective हो गया ना। फ्लावर कैसा है, ब्यूटीफुल है, लेकिन ब्यूटीफुल कैसा है, मतलब इस adjective के बारे में और क्या जानकारी मिल रही है, वेरी ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर है। तो यहाँ पे जो वेरी है ना, ये हमारा Adverb हो गया। तो बच्चों को आपको यहाँ पे बताना है here word slowly and very is an adverb. इन दोनों ही सेंटेंस में स्लोली और वेरी हमारा क्या हो गया, Adverb हो गया। तो बच्चे बहुत ही आसानी से ना इसे समझ पाएंगे। आप इस तरह से एग्जाम्पल्स के थ्रू पहले बच्चों को इंट्रोड्यूस करें। बच्चों को Class 3 में Adverb के चैप्टर में काइंड्स ऑफ adverbs भी बताया जाता है कि Adverb के ना तीन काइंड्स होते हैं, तीन टाइप्स होते हैं। जैसे पहला है adverb of manner, adverb of time और Adverb ऑफ प्लेस। तो यानी कि ना बच्चों को अगर Adverb समझना है ना तो बच्चों को पहले इस तरह से तीन काइंड ऑफ Adverb जरूर समझाएं। पहले देखते हैं Adverb ऑफ मैनर। तो इसमें कैसे पता चलेगा Adverb ऑफ मैनर हमें क्या बताता है, it tells us how the action is done. जैसे एग्जांपल के लिए देखिए दे वॉक्ड क्विकली, वे कैसे वॉक कर रहे हैं, क्विकली। तो यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है, वॉक हो रहा है, लेकिन कैसे कर रहे हैं, क्विकली कर रहे हैं। तो क्विकली हमारा क्या हो जाएगा, Adverb हो जाएगा। अब उसी तरह से she pass the exam easily. तो यहाँ पे देखिए एक्शन क्या हो रहा है, शी पास द एग्जाम। तो पास तो किया है लेकिन कैसे किया है, इजिली। तो इजिली हमारा Adverb हो गया। उसी तरह से आप देखते हैं Adverb ऑफ टाइम। तो उस तरह के जो वर्ड्स होते हैं जो टाइम को रिप्रेजेंट करे वो हमारे Adverb ऑफ टाइम हो गए। Adverb ऑफ टाइम हमें क्या बताता है, tells us when action is done. Action जो कब, एक्शन कब हुआ, कौन से समय पे हुआ, उस तरह के जो वर्ड्स होते हैं ना वो हमारे Adverb ऑफ टाइम में आते हैं। जैसे देखिए इट रेन्ड येस्टरडे, तो बारिश कब हुई, यहाँ पे समय बताया जा रहा है ना येस्टरडे, तो येस्टरडे हमारा क्या हो जाएगा, Adverb हो जाएगा। उसी तरह से ही विजिट्स अस डेली, तो यहाँ पे डेली क्या है, डेली समय बताया जा रहा है ना कि वो हमेशा मिलता है, तो कब मिलता है, डेली मिलता है। तो यहाँ पे समय बताया जा रहा है तो डेली हमारा टाइम हो गया, Adverb ऑफ टाइम।
अब देखते हैं adverb of place. Adverb of place में बताया जाता है tells us where action is done. Adverb of place क्या बताता है? एक्शन कहाँ हुआ। जैसे देखिए रीमा गो इनसाइड, रीमा को बोला जा रहा है रीमा अंदर जाओ, कहाँ जाओ? अंदर जाओ, यानी इनसाइड हमारा क्या हो जाएगा? Adverb ऑफ प्लेस हो जाएगा ना, यानी कि इनसाइड हमारा Adverb वर्ड हो गया। उसी तरह से keep this boxes there, in boxes को वहां रखो, कहां रखो? देयर, यानी कि देयर हमारा Adverb ऑफ प्लेस हो गया। तो इस तरह से ना बच्चों को काइंड्स ऑफ Adverb समझाया जाता है Class 3 में। आप इस तरह से बच्चों को चार्ट बना के एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाएं, बच्चे बहुत जल्दी समझेंगे। एक बार बच्चों को जब आप काइंड्स ऑफ एडवर्ब्स और Adverb के बारे में जानकारी दे दें तो बच्चों को इस तरह की Worksheet से बच्चों की प्रैक्टिस जरूर कराएं ताकि बच्चों का जो Adverb का कॉन्सेप्ट है वो और अच्छे से क्लियर हो पाए। जैसे देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है fill in the blanks with how adverb from the box. तो यहाँ पे ना फिलिंग द ब्लैंक्स दिया गया है जिसमें बच्चों को दिए गए वर्ड बॉक्स में से how Adverb वाले जो वर्ड एडवर्ब्स हैं उसे फिल करने हैं। जैसे देखिए पहला है Saurabh practice dash to get into the finale. तो Saurabh practice how, Saurabh practice hard to get into the finale. तो यहाँ पे कौन सा Adverb यूज होगा? हार्ड। नेक्स्ट देखिए the sun was shining dash in the afternoon. तो यहाँ पे how the sun was shining, sun was shining brightly. तो यहाँ पे Adverb क्या हो गया हमारा? ब्राइटली। तो यहाँ लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए why are you dressed dash today. तो यहाँ पे कौन सा Adverb यूज होगा? Why are you dressed how, why are you dressed untidily today. तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? अनटाइडली। तो ये हमारा Adverb हो गया। नेक्स्ट देखिए please do your homework dash, please do your homework how, please do your homework silently. तो यहाँ पे साइलेंटली हमारा Adverb हो गया। नेक्स्ट देखिए Raj hid dash behind the door. So how the Raj hid? Raj hid fearfully behind the door. तो यहाँ पे फियरफुली क्या हो गया हमारा? Adverb हो गया, हम यहाँ लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए the children ran to the park dash. The children ran to the park how, the children ran to the park happily. तो हैप्पीली हमारा क्या हो गया? Adverb हो गया। तो हम यहाँ लिख देंगे हैप्पीली। इस तरह से बच्चों को आप how adverbs को सिखाने के लिए इस तरह की Worksheet से बच्चे की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, tick the correct when adverbs that will complete these sentences. यहाँ पे ना बच्चों को सेंटेंसेस दिया गया है, इसमें बच्चों को सेंटेंस में दो ऑप्शन दिया गया है। बच्चों को उस वर्ड को टिक करना है जिसमें हमें when Adverb जो सेंटेंस के साथ करेक्टली फिट होता है। जैसे देखिए पहला है प्लीज कम होम अर्ली और यस्टरडे। तो प्लीज कम होम अर्ली, तो यस्टरडे तो नहीं बोलेंगे, अर्ली बोलेंगे ना, when early. तो ये हमारा सही आंसर होगा as per the sentence. Next देखिए आस्था हैज नेवर और सून बीन टू लंदन। तो यहाँ पे इस सेंटेंस के हिसाब से कौन सा when Adverb करेक्ट होगा? Aastha has never been to London. तो यहाँ पे never is the correct answer.
नेक्स्ट देखिए, Jay comes to our house yesterday और समटाइम्स। तो यहाँ पे कौन सा Adverb सही होगा, येस्टरडे और समटाइम्स? आंसर होगा Jay comes to our house sometimes. तो समटाइम्स को हम टिक कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, I see Bobby in the park quite often और नेवर। तो एज पर द सेंटेंस कौन सा when adverb सही है? Often, quite often. So often को टिक करना है। नेक्स्ट देखिए, I think you have told me this story before और अगो। तो आंसर क्या होगा, इसमें कौन सा Adverb सही है? I think you have told me this story before. So before adverb is the correct one. So इस तरह से ना बच्चों को आप when adverb की प्रैक्टिस कराने के लिए भी कुछ इस तरह की Worksheet बना के बच्चों की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here's the next question, underline the where adverbs in the sentences. यहाँ पे बच्चों को सेंटेंसेस दिया गया है, इन सेंटेंसेस में बच्चों को वेयर Adverb के जो वर्ड्स हैं वो फाइंड करने हैं, आइडेंटिफाई करना है और अंडरलाइन करना है। जैसे देखिए पहला है my father is waiting there. तो यहाँ पे वेयर Adverb क्या होगा, कौन सा वर्ड है जो वेयर Adverb को इंडिकेट कर रहा है? तो यहाँ पे बोला जा रहा है मेरे फादर वेट कर रहे हैं, कहाँ पे कर रहे हैं? देयर। तो देयर हमारा क्या हो गया, वेयर Adverb हो गया, तो इसे हम अंडरलाइन कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, don't go outside, don't go where, don't go outside. So outside is the where adverb. Next देखिए, रवि इज स्टडिंग अपस्टेयर्स। तो रवि कहाँ पढ़ रहा है, वेयर ही स्टडिंग? अपस्टेयर्स। तो upstairs is the adverb. Next देखिए, I want to visit everywhere. तो मुझे कहाँ जाना है, हर जगह जाना है। तो एवरीवेयर क्या हो गया हमारा, वेयर Adverb हो गया। नेक्स्ट देखिए, they looked up to see the airplane. Where they looked to see the airplane? Up. तो अप हमारा क्या हो गया, वेयर Adverb, तो अंडरलाइन करना है। नेक्स्ट देखिए, Tia will go out to play. तो टिया कहाँ जाएगी खेलने, आउट। तो यहाँ पे आउट क्या हो गया, वेयर Adverb. तो इस तरह से ना बच्चों को वेयर Adverb को समझाने के लिए भी आप इस तरह की Worksheet से बच्चों की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, circle the adverbs in the sentence. तो यहाँ पे ना बच्चों को कई सारे सेंटेंस दिए गए हैं। आप बच्चों को जब आप हाउ, वेयर और when Adverb सिखा दे तो आप बच्चों को तीनों Adverbs को, types of adverbs को इंक्लूड करके इस तरह का Worksheet दे सकते हैं। जैसे देखिए पहला है the kid noisily cheer to their dad. तो इस पूरे सेंटेंस में Adverb कौन सा है, किड ने कैसे चीयर किया अपने पापा को, नॉइजली। तो नॉइजली हमारा क्या हो जाएगा, Adverb हो जाएगा, तो सर्कल करना है। नेक्स्ट देखिए, soon we will go vacation. तो हम कब जाएंगे vacation, soon. How soon. So soon हमारा क्या हो गया, Adverb हो गया, सर्कल करना है। नेक्स्ट देखिए, the bus speedily drove down the street. तो यहाँ पे इस सेंटेंस में Adverb क्या है, डाउन। क्यों? क्योंकि जो बस है वो कहाँ पे स्पीडली ड्रोव कर रहा है, डाउन कर रहा है, डाउन द स्ट्रीट। तो यहाँ पे वेयर Adverb है ना डाउन, इसलिए इसे सर्कल करेंगे। नेक्स्ट देखिए, we went to school yesterday. So yesterday हमारा क्या है, Adverb हो गया ना, क्योंकि यहाँ पे Adverb ऑफ टाइम है येस्टरडे, तो ये हमारा Adverb हो गया। नेक्स्ट देखिए, today you have done your lesson well. So today how you have done your lesson well, तो यहाँ पे वेल जो है वो हमारा Adverb ऑफ मैनर हो गया, बता रहा है कि कैसे हमने लेसन किया, तो well is the adverb. Next देखिए, द स्मोक राइजेस अपवर्ड्स। तो इस सेंटेंस में Adverb कौन सा है, अपवर्ड्स। यहाँ पे बताया जा रहा है कि कहाँ पे राइज कर रहा है, अपवर्ड्स, तो यहाँ पे upward is the adverb. Next देखिए, I can solve this sums easily. तो how I can solve this sums easily, तो यहाँ पे इजीली हमारा Adverb हो गया। नेक्स्ट देखिए, एवरी सोल्जर्स फॉट ब्रेवली। तो यहाँ पे Adverb कौन सा है, ब्रेवली, वेरी इजी, तो इसको सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, I am doing my homework now. तो how, when I am doing my homework now, तो यहाँ पे टाइम बताया जा रहा है ना, व्हेन, तो now, now is a Adverb. तो यहाँ पे ना इस तरह से आप बच्चों को सर्कल करने के लिए किसी भी सेंटेंस में आइडेंटिफाई करने के लिए Adverb दे सकते हैं, Adverb समझने में आसानी हो और बच्चों की इस पे प्रैक्टिस बनी रहे। That's all for today's videos friends. I hope कि आपके बच्चों के लिए ये काइंड्स ऑफ Adverbs या Adverb से रिलेटेड Worksheet काफी हेल्पफुल रही होंगी। आप इस तरह से बच्चों की Worksheet बना के घर पे प्रैक्टिस जरूर कराएं Adverb से रिलेटेड। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो या Worksheet के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।